So hello everyone, welcome to my YouTube channel medicf medicine. आज हम लोग बात करने वाले हैं कि सब्सक्राइबर ने कमेंट किया कि सर osteomyelitis क्या होता है, इसके बारे में बताइए। तो osteomyelitis एक प्रकार का इन्फेक्शन होता है, जैसे जिस प्रकार आप इसमें देख सकते हैं इन्फेक्शन हो चुका है। क्या होता है, ये बोन इन्फेक्शन होता है। ये बाबा आए थे, इनका जो इन, उनके हेड मस्तिष्क में ब्रेन में इन्फेक्शन हो गया। तो ठीक है, क्या होती है, हड्डियों में होने वाला संक्रमण होता है। ठीक है, तो चलिए इसके बारे में समझते हैं। osteomyelitis हड्डी के ऊतकों की क्या है, सूजन है, यानी एक प्रकार का एक इन्फ्लामेशन होता है, दर्द होता है। ठीक है, यह हड्डी का एक इन्फेक्शन होता है, यह एक प्रकार का बोन इन्फेक्शन होता है। क्या होता है, बोन इन्फेक्शन, जो आमतौर पर बैक्टीरिया या माइक्रोबैक्टीरिया या फंगल की वजह से होता है। इस बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो कि बैक्टीरिया के कारण होता है, या माइक्रोबैक्टीरिया जो सूक्ष्म जीवाणु विषाणु होते हैं उनके कारण होता है, या कि या फिर फंगल इन्फेक्शन के कारण होता है। ठीक है, जो होता है osteomyelitis, यह रक्त प्रवाह के जरिए फैलकर हड्डी को संक्रमित कर देता है। इसके जो होने का कारण होता है यह ब्लड फ्लो रेट के कारण होता है। जैसे कि मान के चलिए आपको पहले यहाँ पे था तो यहाँ पे था तो क्या हुआ, ब्लड फ्लो हुआ तो यहाँ से यहाँ यहाँ से इसका बैक्टीरिया उठ के यहाँ पे चला गया, यहाँ से यहाँ इसका ट्रांसफ़र हो गया। तो ट्रांसफ़र होने के कारण जो चीज़ यहाँ पे था वो चीज़ आके यहाँ पे हो गया, तो इसी के कारण क्या हुआ, यहाँ का घाव यहाँ भी हो गया। तो एक बोन इन्फेक्शन होता है। या अक्सर आसपास के ऊतक या सं, या संक्रमित खुले घाव के कारण यह पैदा होती है। तो मैंने आपको बोला ना कि जैसे कि यहाँ पे घाव था तो यह इसका जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन था इन पे ब्लड फ्लो के थ्रू यहाँ पे आ गया। ठीक है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। osteomyelitis के जो लक्षण होते हैं, इसके लक्षण में जैसे बुखार आना, दर्द और सूजन, थकान, इन्फ्लामेशन हो गए, आपको थकान फील हो सकती है और हड्डी में दर्द। ऑब्वियस सी बात है, जब आपको हड्डी में इन्फेक्शन होगा, हड्डी बोन नैरो में इन्फेक्शन होगा तो आपको क्या होगा, इसमें दर्द की उपस्थिति देखने को मिलेगी। ठीक है, osteomyelitis जो होते हैं जनरली बच्चों में और वयस्कों में यानी बूढ़े बुजुर्गों में देखने को मिलते हैं। इनके इनके कारण जो होते हैं यह क्या होते हैं, हड्डियों के अंदर एक प्रकार का सूजन हो जाता है और इन्फेक्शन के कारण वहाँ की हड्डी खोखली हो जाती है, वहाँ की हड्डी में ताकत अपना खो देती है, कैल्शियम कैल्शियम खो देती है। Thanks for watching video, please like and subscribe. Hospital और मेडिसिन से रिलेटेड किसी भी प्रकार की आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके बारे में एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा।